परिचय। राहुल अपनी माँ के साथ एक दिन मेला देखने गया। वहाँ उसने एक खेल देखा। वहाँ बोर्ड पर कुछ एक आकार रखे हुए थे। बोर्ड के ऊपर कुछ पंक्तियाँ लिखी हुई थीं। वृत्त के अंदर मारें और एक पेंसिल जीतें। वर्ग के भीतर मारें और एक पेन सेट जीतें। त्रिभुज के भीतर मारें और अपने लिए एक ज्यामिति बॉक्स जीतें। देखो माँ, यह सचमुच मज़ेदार है।
क्या हुआ बेटा? क्या तुम प्रयास करना चाहते हो?
हाँ माँ, मैं ज्यामिति बॉक्स जीतना चाहता हूँ, लेकिन मुझे पता नहीं है कि इनमें से त्रिभुज कौन है। दोस्तों, वृत्त, वर्ग और त्रिभुज कुछ ज्यामितीय आकार हैं। आइए इस पाठ ज्यामितीय आकार में इन आकारों और कुछ अन्य आकारों के बारे में जानें। आओ सीखें। विभिन्न ज्यामितीय आकारों को जानना। तीन प्रकार के कोणों को पहचानना, अधिक, न्यून और समकोण। खुले और बंद आकार के बीच अंतर करना। त्रिभुज और इसके प्रकार का वर्णन करना। चतुर्भुज और इसके प्रकार का वर्णन करना। विभिन्न त्रिज्याओं का वृत्त बनाना। विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय आकार बनाना। बिंदु और रेखाखंड। भारत के इस नक्शे को देखें। हम देखते हैं कि शहरों को चिन्ह से दर्शाया गया है। इन्हें बिंदु कहते हैं। ज्यामिति में बिंदुओं को एक जगह में एक स्थान माना जाता है। वे वस्तुओं की स्थिति के बारे में सूचित करते हैं। यदि दो बिंदु एक दूसरे से जुड़े हों तो हमें एक रेखाखंड प्राप्त होगा। एक रेखाखंड x, y एक सीधा पथ होता है, जो बिंदुओं x, y और उनके बीच के सभी बिंदुओं को समेकित करता है। बिंदु x और y को अंत बिंदु कहते हैं।
किरण और रेखा। इसे आप क्या कहेंगे? इसका सिर्फ़ एक अंत बिंदु है। इसके दूसरे सिरे पर एक बाणाग्र है। इसका अर्थ है कि इसे बाणाग्र की दिशा में आगे बढ़ाया जा सकता है। इसे किरण कहते हैं। हम किरण को एक ऐसे सीधे पथ के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जिसका एक अंत बिंदु हो और एक दिशा में बिना किसी अंत के विस्तृत होती है। यदि सीधे पथ को दोनों दिशा में बिना किसी अंत के विस्तृत किया जाए तो यह एक रेखा बन जाएगी। उदाहरण स्वरूप, रेखा x, y। अब रेल की पटरियों पर ध्यान दीजिए। पटरी के दोनों सिरे एक दूसरे को कभी नहीं काटते। ये सिरे समांतर हैं। इसी प्रकार दो रेखाओं को समांतर रेखाएँ कहते हैं। यदि दोनों को किसी भी दिशा में चाहे कितना भी विस्तृत किया जाए, वो एक दूसरे को काटेंगे नहीं। कोण। अब इस संदूक को देखिए। यह कैसे आकार बना रहा है? यह एक कोण बना रहा है। इसी तरह घड़ी में मिनट और घंटे की सुइयाँ कोण बनाती हैं। दो किरणों द्वारा एक साझे अंत बिंदु पर मिलने से बनने वाले आकार को कोण कहते हैं। एक कोण को दिए गए चिन्ह से दर्शाते हैं। यह एक कोण ए बी सी है। इसे इस प्रकार दर्शाते हैं। यहाँ बी शीर्ष है। ए किरण का बिंदु है, जबकि सी दूसरी किरण का बिंदु है। कोणों के प्रकार। एक कोण को चांदा की सहायता से मापा जा सकता है। इसका उपयोग दिए गए माप का कोण बनाने के लिए भी करते हैं। एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री हो, उसे समकोण कहते हैं। एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री से कम हो, उसे न्यून कोण कहते हैं। जबकि एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री से ज़्यादा हो, उसे अधिक कोण कहते हैं।
साधारण बंद आकार। दिए गए आकारों पर ध्यान दें। पहला आकार समतल के भागों को समाहित नहीं करता। यह एक खुला आकार है। यह आकार एक बिंदु से शुरू होता है और एक दूसरे बिंदु पर खत्म होता है। दूसरे आकार के बारे में क्या? यह एक बिंदु से शुरू होता है और उसी बिंदु पर समाप्त होता है। अतः यह अपने अंदर के क्षेत्र को समाहित कर लेता है। इसी तरह के आकार को बंद आकार कहते हैं। बहुभुज और विकर्ण। इन बंद आकारों को देखिए। यह रेखाखंडों से बने हैं। रेखाखंडों से बने बंद आकार को बहुभुज कहते हैं। बहुभुज के रेखाखंड को इसकी भुजा कहते हैं। जिस बिंदु पर दो रेखाखंड मिलते हैं, उसे इनका शीर्ष कहते हैं। इन रेखाखंडों को आप क्या कहेंगे? एक शीर्ष से दूसरे शीर्ष तक खींचे गए रेखाखंड को विकर्ण कहते हैं। बहुभुज की भुजाएँ विकर्ण नहीं होती। त्रिभुज। एक बहुभुज जिसकी तीन भुजाएँ हों, उसे त्रिभुज कहते हैं। इसमें तीन कोण और तीन शीर्ष होते हैं। त्रिभुज को दिए गए चिन्ह से दर्शाते हैं। यह त्रिभुज ए बी सी है। इसे त्रिभुज बी सी ए या त्रिभुज सी ए बी भी कहते हैं। दोस्तों, क्या आप कुछ आकृतियाँ याद कर सकते हैं जो त्रिभुज आकार में हो? मैदान के झंडे और दरवाजे पर बनी आकृति पर ध्यान दीजिए। ये त्रिभुज हैं। त्रिभुज के प्रकार। त्रिभुजों को उनकी समान भुजाओं के आधार पर तीन प्रकार में वर्गीकृत किया जा सकता है। यदि त्रिभुज की तीनों भुजाएँ भिन्न लंबाई की हैं तो त्रिभुज को विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। यदि त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर हों तो उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। यदि त्रिभुज की तीनों भुजाएँ बराबर हों तो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं।
चतुर्भुज। चार रेखा खंडों से बने बहुभुज को आप क्या कहेंगे? ऐसे बहुभुज को चतुर्भुज कहते हैं। चतुर्भुज विभिन्न प्रकार के होते हैं। ये प्रकार हैं समांतर चतुर्भुज, आयत, समचतुर्भुज और वर्ग। आइए हर प्रकार की विस्तार से चर्चा करें। चतुर्भुज के प्रकार। वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर हों, उसे समांतर चतुर्भुज कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, स्लाइड समांतर चतुर्भुज होता है। वह समांतर चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ एक समान लंबाई की हों, उसे समचतुर्भुज कहते हैं। देखिए, यह चित्र समचतुर्भुज है। वह समांतर चतुर्भुज है जिसके चारों कोण समकोण यानी 90 डिग्री के हों, उसे आयत कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, उपहार का पैकेट आयत होता है। वह समांतर चतुर्भुज है जिसके चारों कोण समकोण हों और सभी भुजाएँ समान लंबाई की हों, उसे वर्ग कहते हैं। दोस्तों, क्या आप शतरंज का आनंद लेते हैं? शतरंज की बिसात को देखें, यह वर्गाकार है। वृत्त। देखा साहिल क्या कर रहा है? वह रस्सी को हवा में घुमा रहा है। रस्सी के सिरे की गांठ कैसी आकृति बना रही है? यह वृत्त है। वृत्त वह आकृति है जो एक बिंदु केंद्र से एक समान दूरी पर स्थित सभी बिंदुओं को समाहित करती है। एक रुपए का सिक्का, उड़न तश्तरी, पहिया, सीडी वृत्ताकार है। केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु तक के रेखाखंड की लंबाई को त्रिज्या कहते हैं। वृत्त की त्रिज्या के दोगुने को वृत्त का व्यास कहते हैं। एक दी गई त्रिज्या का वृत्त कंपास की सहायता से बनाया जा सकता है। हमने क्या चर्चा की?
बिंदुओं को एक जगह में एक स्थान माना जाता है। रेखा को एक ऐसे सीधे पथ के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसे दोनों दिशा में बिना किसी अंत के विस्तृत किया जा सकता है। एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री हो, उसे समकोण कहते हैं। एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री से कम हो, उसे न्यून कोण कहते हैं। जबकि एक कोण जिसकी माप 90 डिग्री से ज़्यादा हो, उसे अधिक कोण कहते हैं। एक बहुभुज जिसकी तीन भुजाएँ होती हैं, उसे त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, विषमबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और समबाहु त्रिभुज। चार भुजाओं से बनने वाले बहुभुज को चतुर्भुज कहते हैं। समांतर चतुर्भुज, आयत, समचतुर्भुज और वर्ग चतुर्भुज के प्रकार हैं। वृत्त वह आकृति है जो एक बिंदु केंद्र से एक समान दूरी पर स्थित सभी बिंदुओं को समाहित करता है।